तो हमारा जो एक टॉपिक है Mixture Alligation, आज की क्लास उसके ऊपर करेंगे हम लोग। देखो भाई, Mixture और Alligation, जब भी किन्हीं दो चीज़ों को मिलाया जाता है तो वो Mixture हो रहा है, और उसके अंदर वो तो Mixture होता है, तो Mixture तो सभी को पता है, ठीक है ना। दूध में पानी मिला दिया, Mixture बन गया। लेकिन सर ये Alligation क्या भला है? तो भाई जैसे आपको पता है ना, आपने कभी पूछा कि सर मल्टीप्लाई क्या है? सर ये मल्टीप्लाई 28/23 करते हैं तो एस, इसको ऐसे किया फिर ऐसे ऐसे करके ऐसे मल्टीप्लाई क्यों करते हैं? ठीक है, ऐसे हम लोग नहीं पूछते कि ये वेल सेटल्ड कैलकुलेशन मेथड से है। क्या है? कैलकुलेशन मेथड से। जैसे मल्टीप्लाई करने का एक कैलकुलेशन मेथड होता है, उसी तरीके से Alligation जब भी किन्हीं दो चीजों को मिलाया जाता है तो उसके अंदर कुछ कैलकुलेशन करने का तरीका है Alligation, just a method of calculation. कैसे निकाला गया है साहब? ऑब्जर्वेशन से, ठीक है ना। बस इसमें आपको ये नहीं देखना है क्या आया है, कहाँ से आया है। आपने जैसे मल्टीप्लाई सीखा बचपन में, आपने जैसे पहाड़े सीखे, जैसे प्लस सीखा माइनस सीखा, वैसे ही आपको Alligation सीखना है। Alligation का कैलकुलेशन का मेथड सीखना है। ये सीखने के बाद में हम ये सीखेंगे कि इसको हमें Mixture में कैसे अप्लाई करना है, ठीक है जी। हाँ जी, जल्दी कर देंगे। अब हम लोग Mixture के बेसिक स्ट्रक्चर पे आ रहा हूं मैं। आप सभी लोगों का अगले 10 मिनट तक बोर्ड की ओर एकदम अपने 100% कंसंट्रेशन के साथ में, कंसंट्रेशन के साथ में ध्यान चाहूंगा। तो कोई भी उधर उधर नहीं देखेगा, क्योंकि इधर उधर देखोगे तो गड़बड़ हो जाएंगी चीजें, ठीक है। ये जो बेसिक अगर मिस हो गया तो पूरा चैप्टर आप बोलोगे सर ये कैसे हुआ, ये कैसे हुआ, ये कैसे हुआ, फिर मैं भी उसका जवाब नहीं दे पाऊंगा, ठीक है ना। बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ Alligation, सबसे पहले देखना भाई, कुछ दिमाग में ये मत लाना कि सर क्या बता रहे हैं, क्या प्लस करेंगे क्या माइनस करेंगे। मैं जो रूल्स बता रहा हूँ ना, एक दो अपने दिमाग में रखना, क्वेश्चन से फिर आगे जाके क्लियर हो जाएंगी चीजें। देखो मैं आपको बोलता हूँ, यहाँ एक वैल्यू रखूंगा मैं, कोई भी संख्या हो सकती है, 28, 29, 30, 40, 50, कुछ भी हो सकती है। फिर यहाँ पे एक वैल्यू रखूंगा मैं, ठीक है। अब ये वैल्यूज क्या क्या है जिनको आपको मिक्स करना है। वैल्यू मान लो कोई भी चीज मिक्स कर लो, दो वैल्यू ही मिक्स होंगी हमेशा मैथ्स के अंदर। अब वो वैल्यू किस चीज की दी होंगी वो हम बाद में देखेंगे। जब भी कहीं दो चीजों को मिक्स करते हो, जिन जिनको मिक्स करना है वो यहां पे आएंगे।
क्या आएगा यहाँ पे, जिन जिन को मिक्स करना है वो यहाँ पे आएंगे, और मिक्स होने के बाद में क्या रिजल्ट निकला वो यहां पे आएगा। जिस जिसको मिक्स करना है वो यहां पे दो वैल्यू आएंगी, और मिक्स करने के बाद में जो रिजल्ट निकलेगा वो वैल्यू यहां आएगी। इसके बाद में इस वैल्यू का और इस वैल्यू का हम एक डिफरेंस निकालेंगे, इस वैल्यू का और इस वैल्यू का एक डिफरेंस निकालेंगे। उसके बाद में यहां पे एक रेशियो आएगा। ये रेशियो किसका होगा, वैल्यू क्या होंगी, ये मैं बता समझा दूंगा। पहले आपको छोटी सी एक बात समझनी है, जिन जिन को मिक्स करना होगा वो यहां पर आएंगे, मिक्स करने के बाद में जो रिजल्टेंट होगा वो यहां पर आएगा, और उसके बाद में इस वैल्यू इस वैल्यू का डिफरेंस हम यहां लिखेंगे, इस वैल्यू इस वैल्यू का डिफरेंस हम यहां लिखेंगे, और इन दोनों के अंदर एक रेशियो निकल के आएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट पेज के ऊपर चलते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको बोला गया कि 28 रुपए वाली चीज, ये 28 रुपए का क्या था, शुगर, हाँ 28 रुपए की चीनी थी, एक 28 रुपए की चीनी थी, एक 25 रुपए की चीनी थी, ठीक है, शुगर। इन दोनों को किस अनुपात में मिलाऊं, अनुपात का मतलब इसका कितना किलो लूं, इसका कितना किलो लूं, रेशियो के अंदर इन दोनों को किस अनुपात में मिलाऊं कि नया जो Mixture बन के आएगा उसकी रेट 29 रुपए पर केजी हो जाएगी। क्या ऐसा हो सकता है? आप 28 रुपए वाली चीनी को 25 रुपए वाली मिला रहे हो, उसकी कॉस्ट आपको 29 रुपए पड़ सकती है? इज इट पॉसिबल? नहीं पड़ सकती, क्योंकि ज्यादा कैसे हो जाएगी यार, इनके बीच का कुछ आएगा। अगर आप 28 रुपए वाली चीनी में 25 रुपए वाली चीनी मिला रहे हो तो क्या उसकी प्राइस आपको 24 रुपए पड़ सकती है? तो ये तो बोले सर ऐसा अगर हो जाता तो मजा ही आ जाता, हम 28-25 को मिला लेते ना, हमारे 24 में बढ़ जाती वो, सारे लोग फिर ऐसा ही कर लेते। तो ये भी पॉसिबल नहीं है। पॉसिबल क्या हो सकता है, 28 और 25 वाली चीनी को किसी अनुपात में आप मिलाओगे तो उसकी प्राइस 26 रुपए हो सकती है, 26.5 हो सकती है, 27 हो सकती है, यानी कि कहीं न कहीं 28 और 25 के बीच में ही इनकी प्राइस होगी मिक्स करने के बाद में। एम आई राइट? कुछ गलत तो नहीं बोल रहा हूं, प्रैक्टिकल बात है एकदम से। चलो अब मैं बोल रहा हूं कि 28 रुपए वाली चीनी को 25 रुपए वाली चीनी के अंदर मिला दिया जाए, किस अनुपात में मिला दिया जाए कि जो प्राइस है वो आपका नया जो मिक्स का प्राइस है, मिक्स का, मिक्स का प्राइस क्या हो जाए, 26 रुपए पर केजी हो जाए। तो आपको अनुपात निकालने के लिए क्या करना होता है, किन किसको मिक्स कर रहे हो, इसको और इसको मिक्स कर रहे हैं तो आप ऊपर लिखोगे इसको और इसको, मिक्स होने के बाद क्या प्राइस रहा? छब्बीस रुपए। आप इसको यहां लिखोगे, ठीक है। इन दोनों का डिफरेंस निकालेंगे, यहां दो आ गया और यहां एक आ गया, डिफरेंस निकालना है बस। बताओ अट्ठाईस रुपए वाली एक अनुपात चीनी और पच्चीस रुपए वाली दो अनुपात चीनी, यानी एक अनुपात दो में इनको मिलाना पड़ेगा, समझ गए। तो ये रेशियो आता है, जिसको जिसको मिलाना है वो यहाँ पे मिलाने के बाद ये नया एक रेशियो आ जाता है। आप समझना कि सर ये रेशियो यही क्यों आया, अब ध्यान से समझ लीजिएगा। देखो ये, ये और ये हमेशा सेम क्वांटिटी रहेंगे, मतलब सेम मेजर्स। सेम मेजर्स का मतलब ये हो गया, अगर यहाँ पे सीपी आएगा तो यहाँ पर भी सीपी आएगा, यहाँ पर भी सीपी आएगा। ऐसा नहीं कि एक जगह आप सेलिंग प्राइस कर दो। ये, ये इसका आप अट्ठाईस रुपए, पच्चीस रुपए, छब्बीस रुपए क्या था, मेरे को पड़ रहा था प्राइस, यानी मेरे लिए कॉस्ट प्राइस था, ये सेलिंग प्राइस तो था नहीं, ठीक है ना। अगर यहाँ पे आप सेलिंग प्राइस लिख रहे हो तो यहाँ पर भी सेलिंग प्राइस होना चाहिए और यहाँ पर भी सेलिंग प्राइस होना चाहिए, ठीक है। ये हो गया। इसके अलावा cost price, selling price, cost price, selling price हो गया। अगर मान लो यहाँ पे प्रॉफिट और लॉस में से कुछ होता, प्रॉफिट लॉस एक ही चीज मानी जाएगी, प्रॉफिट को प्लस लिखेंगे, लॉस को माइनस लिखेंगे बस। तो यहाँ पर भी प्रॉफिट लॉस में से कुछ होता, यहाँ पर भी प्रॉफिट लॉस में से कुछ होता, या फिर इसके अलावा कुछ भी हो, लेकिन जो यहाँ पे होगा वही यहाँ पे होगा, वही यहाँ पे होगा। वैल्यू अलग अलग हो सकती है, सिनेरियो अलग अलग हो सकता है, ठीक है। तो ये तीनों चीजें सेम मेजरमेंट्स होने चाहिए। ये किस किस को समझ में आ गया? ऐसा तो नहीं करोगे यहाँ पे सीपी लगा दिया, यहाँ पे एसपी लगा दिया, अरे बोल दो, ठीक है, चलो ठीक है, फिर बहुत अच्छी बात है। अब आगे चलते हैं। मुझे एक बात बताना, मैंने बोला था कि मिक्स की प्राइस अट्ठाईस से ज्यादा नहीं हो सकती और पच्चीस से कम नहीं हो सकती, बोला था ना, इन दोनों के बीच का ही रहेगा। तो क्या मैं ये बोल सकता हूं जब भी Alligation लगाएंगे तो इस वैल्यू और इस वैल्यू के बीच वाली वैल्यू ही आएगी? बोल सकता हूं, सिंपल बात है, क्योंकि प्राइस तो बढ़ नहीं सकता ना घट सकता है, दोनों मिक्स बीच की वैल्यू आएगी। या फिर मैं ऐसा भी बोल सकता हूं, एक वैल्यू इससे क्या आएगी, बड़ी आएगी, और एक वैल्यू इससे क्या आएगी, छोटी आएगी, है ना। एक वैल्यू इससे बड़ी आएगी, एक वैल्यू छोटी आएगी, ठीक है। अब बात आती है सर ये रेशियो किसका निकल के आता है। हमने, हमने तीन चीजें मिल गई हमें, उससे जो रेशियो निकाला रिक्वायर्ड, जो आपको चाहिए होगा क्वेश्चन का आंसर निकालने के लिए, वही रेशियो निकल के आ जाएगा बस। आपको इसमें ना ज्यादा डीपली जाने की जरूरत नहीं, इसको समझने की भी ज्यादा जरूरत नहीं है। क्वेश्चन से समझाऊंगा। पहला क्वेश्चन आप सभी लोगों के सामने है, क्वेश्चन बोल रहा है कि भाई साहब यहां पर एक दुकानदार है, in what ratio should a shopkeeper mix 20 RS per KG rice with 28 per KG rice so that SP, SP of the mixture will become 30 kgs if he sells his good at 20% profit। भाई किस किस को मिला रहा है? 20 रुपए वाले चावल में 28 रुपए वाले चावल मिला रहा है, यानी कि वो 20 रुपए में लेके आया था, कुछ चावल 28 रुपए में लेके आया था और उन दोनों को मिला रहा है, 30 रुपए में बेच रहा है। क्या यहाँ पे 30 लिख दूं मैं? मिक्स होने के बाद में 30 में बेच रहा है ना, क्या यहाँ पे 30 लिख दूं मैं? नहीं लिखना है, क्योंकि भाई साहब उसके लिए ये 20 रुपए कॉस्ट प्राइस है, ये 28 रुपए कॉस्ट प्राइस है, लेकिन ये 30 रुपए सेलिंग प्राइस है, वो 30 रुपए में चीजों को बेच रहा है और 20% का प्रॉफिट कर रहा है। तो यहाँ मिक्स करने के बाद में आपको यहाँ पर भी कॉस्ट प्राइस ही लिखना पड़ेगा, ना कि सेलिंग प्राइस। इसी कंफ्यूजन में हम रह जाते हैं, तो सबसे पहले ये कंफ्यूजन दूर होना चाहिए। तो अगर उसे 20% का, अगर मेरे पास मिक्स की कॉस्ट प्राइस नहीं है तो मुझे मिक्स की कॉस्ट प्राइस निकालनी पड़ेगी। कैसे निकलेगी? प्रॉफिट से। प्रॉफिट 20% का मतलब 1/5, यानी कि सीपी और एसपी में रेशियो निकल जाएगा। 5 रुपए सीपी जो डिनोमिनेटर में आता है वो सीपी होता है, मैंने सिखाया प्रॉफिट लॉस में, और ऊपर वाला प्रॉफिट 5 रुपए अगर सीपी होगा तो 1 रुपए का प्रॉफिट यानी कितने में बेचेगा? 6 में बेचेगा। लेकिन 6 में ना बेच के वो कितने में बेच रहा है? 30 में बेच रहा है। तो 5 से मल्टीप्लाई, तो 5 में ना बेच के 5 यानी कि 25। ठीक है, तो कॉस्ट प्राइस 25 आ गई, वो यहां पे लिखना है मुझे, ना कि सीधा सेलिंग प्राइस लिख देना। ये आ गए यहाँ पे 5, ये आ गए यहाँ पे 3, तो कितने अनुपात में मिलाएगा भाई? 3 अनुपात 5। उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, एकदम बेसिक से स्टार्ट करेंगे। अब देखो ये जो Mixture and Alligation होता है ना, इसके जो खुद के क्वेश्चन होते हैं वो मैं थोड़ी देर बाद में लूंगा। इस टॉपिक के बहुत सारे क्वेश्चन, इस टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चन दूसरे टॉपिक्स के भी सोल्व हो जाते हैं, तो मैंने वहां पे नहीं कराए आपको, मैंने बताया बताया Mixture and Alligation में कराऊंगा, कई जगह बताया होगा। अब जैसे यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया हुआ है मुझे, देखो सबसे पहले तो ऐसे क्वेश्चन में पता लगना चाहिए कि सर Mixture and Alligation से होगा कि नहीं होगा, सबसे पहले ये पता लगना चाहिए। कैसे लगाएंगे देखो, सबसे पहले देखना इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना। A man purchased a book and a pen for Rs 1300. He sold the pen at a profit of 20% and the book at a profit of 25%. In this way, his total profit was 23 1 by 13%. Find the cost price of the book.
वो बोल रहा है कि तेरह सौ रुपये में उसने दोनों को मिला के बेचा, दोनों को मिला के बेचा, ठीक है। He sold the pen at twenty percent, pen पे उसे बीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ, and the book at twenty five percent, book पे ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट हुआ, और दोनों को मिला के तेईस से एक बटा तेरह प्रतिशत का प्रॉफिट हुआ। तो मुझे एक बात बताइए, क्या प्रॉफिट मिक्स नहीं हो रहा? पेन का प्रॉफिट, बुक का प्रॉफिट और दोनों को मिक्स करके प्रॉफिट, बताओ दिया गया नहीं दिया गया? दिया गया है ना। तो यहाँ पे एक आइडिया लग रहा है ना Mixture Alligation से क्वेश्चन होगा। सबसे पहले आइडिया लगना चाहिए कि Mixture Alligation से क्वेश्चन हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे देखते हैं भाई साहब, पेन और बुक दो चीज है, एक है पेन और एक है क्या, बुक है। पेन को वो बेच रहा है बीस परसेंट प्रॉफिट के ऊपर, बुक को बेच रहा है पच्चीस परसेंट प्रॉफिट पे, दोनों को मिला के क्या प्रॉफिट हो रहा है, तेईस से एक बटा तेरह परसेंट। इसको फटाफट माइनस करके बताओ मुझे। चलो बीस को तो इससे माइनस करूंगा तो आ जाएगा तीन से एक बटा तीन, इसको माइनस करके बताओ तेईस से एक बटा तेरह, तीन से एक बटा तेरह आएगा यहाँ पे। मैंने सिखाया है ये चीज, लेकिन भूल गए होंगे। पच्चीस में माइनस बीस, पच्चीस में माइनस करना है तीस, पच्चीस में माइनस करना है तेईस से ही एक बटा तेरह। आप लोगों को याद होगा मैंने आपको सिखाया था वन माइनस वन बाई थर्टीन अगर होगा तो क्या करते हैं, वन में से माइनस करना होता है तो इसको इसमें से माइनस करते हैं तो बारह बटा तेरह लिखते हैं। सिखाया था ना मैंने, सीधा इसमें से ये माइनस होके नीचे आ जाता है। अगर ये कोई संख्या ऐसे चौबीस है, पच्चीस लिखी हुई तो इसको चौबीस प्लस एक मान लो, ठीक है, इसको माइनस तेईस माइनस एक बटा तेरह लिख दो। चौबीस में से तेईस गया, एक बचा, एक में से एक बटा तेरह जाएगा तो कितना बचेगा, बारह बटा तेरह बचेगा, तो एक से ही बारह बटा तेरह आ जाएगा। लेकिन इतना प्रोसेस थोड़ी करेंगे हम। मैंने आपको क्या सिखाया था, मैंने आपको ये सिखाया था कि पच्चीस में से तेईस माइनस कर रहा है, लेकिन आप पूरा नंबर माइनस कर दो, चौबीस माइनस कर दो, पूरा नंबर यानी कि चौबीस माइनस कर दिया, ठीक है। चौबीस माइनस करोगे तो एक बचा, और फिर इन दोनों को माइनस कर दो बारह बटा तेरह। अरे याद है ना, भूल गए तो एक सेकंड में होना चाहिए ये, नहीं तो फिर कोई मतलब ही नहीं, फिर तो हम इसी को करते रहेंगे, हम क्वेश्चन कब सॉल्व करेंगे, ये फ्रैक्शन में उलझ जाएंगे, ठीक है ना। तो इसको माइनस करेंगे तो पच्चीस में से सीधा चौबीस माइनस किया एक, और फिर इन दोनों को माइनस करके लिखा बारह बटा तेरह, तो भाई तेरह कम तेरह और बारह पच्चीस, पच्चीस बटा तेरह आ जाएगा ये। तेरह तेरह उनचालीस और एक चालीस बटा तेरह आ जाएगा, तेरह तेरह कट गया, पचम पच्चीस, पाँच आठ चालीस रेशियो आ गया पाँच रेशियो आठ। अब बोलोगे सर ये रेशियो किस चीज़ का आता है? भाई मैंने क्या बोला था, जो चीज़ आपको निकालनी हो उसी का रेशियो आएगा। हमें निकालने क्या है, एक आदमी ने एक पुस्तक तथा एक कलम को तेरह सौ रुपये में खरीदी, कॉस्ट प्राइस का दिया हुआ है, क्रय मूल्य हमें निकालना है, यानी कि ये रेशियो किस चीज़ का आया है, सीपी का ही आया है, पता लग गया हमें, ठीक है। तो सीपी का पेन और इसका बुक का रेशियो आठ है, यानी कि टोटल प्राइस कितनी होगी, तेरह होगी। लेकिन तेरह नहीं देके मुझे दोनों की टोटल प्राइस कितनी दे रखी है, तेरह सौ दे रखी है, तो कितने से मल्टीप्लाई, सौ से, इसको भी सौ से मल्टीप्लाई पाँच सौ, इसको भी सौ से मल्टीप्लाई आठ सौ। ठीक है, तो अगर पेन का पूछा है तो किसका पूछा है, मैं पुस्तक का पूछा है तो बुक के नीचे बुक आएगा तो आठ सौ रुपये हो जाएगा। ठीक है जी, उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चलो एक क्वेश्चन मैंने अपने हाथ से लिखा हुआ है, ये करो। चलो आपने बहुत सारे लोगों ने आंसर दिया, बहुत अच्छी चीज़ है। There are total one zero eight buses, number of buses दे रखी है। Some buses are sold at nine percent profit and remaining buses are sold at thirty six percent profit. यानी टोटल मिला के एक सौ आठ बसें, उसमें से कुछ को नौ परसेंट में बेच दिया, कुछ को छत्तीस परसेंट में बेच दिया और टोटल प्रॉफिट हो गया सेवनटीन परसेंट का। तो मुझे बताओ, कुछ बस का नौ परसेंट का प्रॉफिट, कुछ बस का छत्तीस परसेंट का प्रॉफिट और उनका मिक्स प्रॉफिट, मिक्सर का एहसास हो रहा है ना, तो पता लग जाना चाहिए mixture Alligation से होगा क्वेश्चन। तो कुछ बसें नौ परसेंट प्रॉफिट पे, कुछ बसें छत्तीस परसेंट प्रॉफिट पे, और दोनों का मिला के कितना प्रॉफिट है, सत्रह परसेंट प्रॉफिट। तो रेशियो निकालो भाई, यहाँ से कितने का डिफरेंस आ गया, ये आठ का आ गया और सत्रह और दो उन्नीस, ये उन्नीस आ गया, यही आया। ठीक है, किसका रेशियो है सर, हमें तो नहीं पता चला, पता चल जाएगा। देखो पूछा क्या गया है, बसों की संख्या कितनी है, लो तो नंबर ऑफ बसेस का रेशियो है, तो total number of bus ratio के हिसाब से कितनी है, सत्ताईस, लेकिन ये सत्ताईस नहीं होगी, कितनी है, एक सौ आठ है, सत्ताईस नहीं होगी कितनी है, एक सौ आठ है। तो कितने से मल्टीप्लाई करूँ, चार से मल्टीप्लाई करूँ। ठीक है, तो इसको कितने से मल्टीप्लाई कर दिया, चार से मल्टीप्लाई कर दिया। तो अब आपसे पूछा क्या गया है, पूछा गया छत्तीस प्रतिशत लाभ पर कितनी बसें बेची गई, तो छत्तीस परसेंट वाली कितनी है भाई, आठ, तो इसको भी चार से मल्टीप्लाई, तो कितनी बसें आ गई, बत्तीस बसें आ गई। अगर उन नौ परसेंट वाली पूछी जाती तो उन्नीस को चार से मल्टीप्लाई कर देते। ठीक है, समझ गए। चलो तो फिर आगे बढ़ते हैं, करो इस क्वेश्चन को। चलो भाई क्वेश्चन बोला the population of a village was ninety six hundred. एक सेकंड रुको, वाज नहीं है इज है भाई, ये इज और वाज में बहुत वो है। The population of a village is ninety six hundred and present में छियानवे सौ उसकी जनसंख्या है। If the males and females are increased, यदि जहां पे इफ आ जाता है, मैंने आपको क्या बताया है, वहां पे हाइपोथेटिकल कंडीशन आ जाती है, एक्चुअल में वैसा हो नहीं रहा है। ठीक है ना, ये इफ का चक्कर ये है।
ये बोल रहा है कि if the males and females are increased by 8% and 5% then the population will become 10,272 after 1 year, find the number of males at present. अब देखना मुझे एक बात बताना, देखो इंक्रीज मुझे मेल और फीमेल के अंदर 8% और 5% दिया गया परसेंट की फॉर्म में, लेकिन मुझे दोनों का मिला के इंक्रीज संख्या में दिया गया कि नहीं दिया गया है? तो मेल का इंक्रीज, फीमेल का इंक्रीज और ओवरऑल इंक्रीज परसेंट में नहीं दिया गया है, लेकिन दिया तो गया है। तो बताओ Mixture हो रहा है कि नहीं हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है। तो यानी कि मेल और फीमेल की संख्या में यहाँ पर 8% का इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पे 5% का इंक्रीज हो रहा है। अगर बताओ यहाँ पे मैं परसेंटेज इंक्रीज लिख रहा हूं, यहाँ पे मैं परसेंटेज इंक्रीज लिख रहा हूं, तो यहाँ पर भी परसेंटेज इंक्रीज लिखूंगा कि नहीं लिखूंगा? सीधा नंबर थोड़ी लिख सकता हूँ, परसेंटेज इंक्रीज। तो परसेंटेज इंक्रीज कितना हुआ है? छियानवे सौ से जनसंख्या दस हजार दो सौ बहत्तर हो गई, यानी छह सौ बहत्तर बढ़ गई। कितनी? यहाँ पे लिख देता हूँ, छह सौ बहत्तर बढ़ गई। किस पर बढ़ी भाई 672 बताओ, किस पर बढ़ेगी? जनसंख्या हमेशा पहले वाली जनसंख्या पे बढ़ती है, ठीक है। तो 9600 पुरानी जो भी इंक्रीज डिक्रीज होता है पुराने वाली चीजों पे होता है, मल्टीप्लाई बाई 100, ये परसेंट निकलेगा, 100 से 100 कट गया। कितनी बार कट रहा है भाई? 7 बार जा रहा है क्या पूरा पूरा? है सात चौक अट्ठाईस, 7 बार जा रहा है, देखो ये पूरा पूरा, तो कितना आएगा? 7% आएगा। तो यहाँ पे बताओ 7 लिख दूं कि नहीं लिख दूं मैं? क्योंकि मैंने बोला तीनों जगह पे सेम चीज होनी चाहिए, यहाँ पे परसेंटेज इंक्रीज, यहाँ पे परसेंटेज इंक्रीज, तो यहाँ पे परसेंटेज इंक्रीज होना चाहिए। अब रेशियो निकाल दो, 1 और ये 2, दो रेशियो का। सर ये रेशियो किस चीज का है अभी पता लग जाएगा, रेशियो किस चीज का है। क्या पूछा गया है? वर्तमान में पुरुषों की संख्या ज्ञात करो, तो ये प्रेजेंट पॉपुलेशन का है भाई, रेशियो है प्रेजेंट पॉपुलेशन। और प्रेजेंट पॉपुलेशन टोटल कितनी है रेशियो के हिसाब से? 3, और टोटल ये नहीं हो कि कितनी है मेरी छियानवे सौ है। तो कितने से मल्टीप्लाई करूं बताओ? <clears throat> 3200 से मल्टीप्लाई करूं। पुरुषों की संख्या मेल के नीचे भी 3200 से मल्टीप्लाई करूंगा तो, तो कितना आ जाएगा भाई? 6400 आ जाएगा। That is your answer, option number B. ठीक है, उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चले, चलो फिर देखो एवरेज का क्वेश्चन भी Mixture से हो जाएगा। अरे आ जाए इधर, चलो फिर देखो इधर ध्यान से देखो, मैं कर देता हूँ सोल्व। क्वेश्चन बोला था average weight of girls is 15 KG, girls का एवरेज वेट 15 KG and the average weight of boys is 30 KG, boys का एवरेज 30 KG and the average weight of both boys and girls is 25 KG. तो इसको तो देख के पता लग रहा है गर्ल्स का बॉयज का एवरेज वेट दे रखा है और दोनों का मिला के एवरेज वेट दे रखा है, तो बात बन गई वहीं पे। गर्ल्स का एवरेज वेट कितना दे रखा है? 15 दे रखा है। बॉयज का एवरेज वेट कितना दे रखा है? 30 दे रखा है, और दोनों का मिला के कितना दे रखा है? 25 दे रखा है। तो रेशियो निकाल दो, ये आ गया 10 और ये आ गया 5। ठीक है, तो एक रेशियो दो आ गया, ठीक है, एक रेशियो दो आ गया। अब यहाँ पे क्वेश्चन बोल रहा है यदि लड़कों की संख्या बारह है, लड़कों की संख्या यहाँ पे क्या बोल दी गई बारह, तो बॉयज की संख्या कितनी, टोटल नहीं दिया गया, टोटल होता है टोटल रेशियो से कंपेयर करते, लड़कों की संख्या रेशियो दो नहीं होगी कितनी है बारह, तो छह से मल्टीप्लाई, तो लड़कियों की कितनी होगी छह से मल्टीप्लाई। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा, क्या बात है, वेरी गुड। देखो भाई, in a class ratio of boys and girls respectively three ratio one, average marks of boys A plus two and average class is A, average of class is A, find the average marks of girls. अब देखो इसमें कॉन्सेप्ट मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ, इससे पहले बताएंगे वो। Mixture Alligation की बेसिक स्ट्रक्चर के आपको सारे कॉन्सेप्ट समझ में आ गए। कॉन्सेप्ट क्या क्या थे, तीनों जगह सेम मेजरमेंट्स होने चाहिए, रेशियो जो होगा वो रिक्वायर्ड निकल के आएगा, ठीक है, इन दोनों वैल्यूज के बीच की वैल्यू यहाँ पे आएगी, ठीक है। ऐसे तो होता था एक दो तीन, ऐसे तीन वैल्यू होती थी, होती क्या होती हैं, ठीक है। तो हमें पता होता है रिक्वायर्ड का रेशियो आएगा, तीनों जगह सेम मेजरमेंट्स होने चाहिए, ठीक है। इसमें से एक वैल्यू इससे बड़ी होगी और एक वैल्यू इससे क्या होगी, छोटी होगी, या फिर इन दोनों के बीच की वैल्यू ये आएगी, कैसे भी समझ सकते हो। ये सारी चीज़ें हम समझ गए थे यहाँ पे। लेकिन एक चीज़ और है, देखना भाई, मान लो कोई भी चीज़ थी अट्ठाईस, उसको मिला दिया गया है किसमें, बीस वाले में, और बन गया कितना बाईस। तो मैंने यहाँ से डिफरेंस निकाला तो ये आ गया दो, नहीं नहीं सिक्स, ये आ गया सिक्स और ये आ गया टू। तो किस रेशियो में मिलाया गया इसको भाई, किस रेशियो में मिलाया गया इन दोनों को, एक रेशियो तीन में, समझ गए, एक रेशियो तीन में मिलाया गया है ना। अब ध्यान से समझना इस चीज को, मैं एक चीज बोलूं कि इन दोनों के बीच में डिफरेंस, अब मान लो मुझे जब भी क्वेश्चन दे देगा उसमें से ये गायब कर दिया मुझे, मुझे ये भी दे दिया गया और ये भी गायब कर दिया मुझे, ठीक है, ये पूछ लिया गया, ये नहीं होगा मेरे पास में तो रेशियो भी नहीं निकलेगा। बताओ अगर मुझे अट्ठाईस दे दिया, बीस दे दिया और ये नहीं दिया, ठीक है, तो मेरे पास ये कैसे निकलेगा, ये तो निकलेगा ही नहीं, ठीक है। लेकिन ये क्या था, ये बाईस था हमारा जब था तब, ठीक है, बाईस था, वो किस रेशियो में था, तो यहाँ पे दो आ गया और यहाँ पे छह आ गया, यही था। अब इन दोनों के बीच का डिफरेंस देखो, आठ है कि नहीं है, और वही सेम डिफरेंस ये है कि नहीं है, बताओ। दोनों को जोड़ेंगे तो आठ आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन क्या इन दोनों को जोड़ने पे आठ आएगा? एक अनुपात तीन को, जो सोल्व हो गया है। एक बात, इस बात को ध्यान से देखो अब गौर से, इसमें छोटी सी बात है, उसको समझना है आपको, ठीक है। ये एक अनुपात तीन, ये चार ही बनेगा लेकिन, ठीक है, ये इससे बन सोल्व हो गया है। यानी कि क्या मैं बोल सकता हूँ, ये जो डिफरेंस होता है आठ, यही यहाँ पे बढ़ता है। ये जो डिफरेंस होता है ऊपर वाले दोनों नंबर का, यही यहाँ पे बढ़ जाता है दो अलग अलग हिस्सों में। यस और नो, बढ़ जाता है ना। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आती है? प्रॉब्लम ये आती है कि हमें क्वेश्चन क्या करता है, हमें क्वेश्चन ये रेशियो देता है, कटा पिटा हुआ रेशियो। ऊपर तो कटा हुआ रेशियो नहीं था ना, ऊपर तो दो और छह था, कटा हुआ रेशियो नहीं था, तब वो आठ बट गया था। लेकिन मुझे कटा पिटा हुआ रेशियो दिया जाता है एक रेशियो तीन, तब मैं कैसे पता करूंगा? ये नहीं होगा तभी मेरे पास नहीं होगा। तब देखो मेरा कॉन्सेप्ट क्या है, मेरा कॉन्सेप्ट ये है कि जिन रेशियो के अंदर इन दोनों को मिलाया जाएगा, वो जो रेशियो होगा उसके अंदर ये आठ बटेगा। तो ये यहाँ पे कितना था, चार था, लेकिन ये चार टोटल कितना है, आठ है, तो दो से मल्टीप्लाई, तो इसको भी रियलिटी में दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे रियलिटी में कितना नंबर था, दो नंबर था, और यहाँ पे रियलिटी में कितना नंबर था, छह नंबर था। ऐसे निकाल पाओगे नहीं निकाल पाओगे, क्योंकि हमें क्वेश्चन में कटा हुआ नंबर देगा, तो हमें ऐसे सोचना पड़ेगा कि ये जो आठ इन दोनों का डिफरेंस है ये इस रेशियो में बटा हुआ है, तो हमें इसका रियल नंबर ऐसे निकालना पड़ेगा, रियलिटी में यहाँ पे कितना नंबर था। अब देखना इस नंबर से मैं ये कैसे निकालूं सर, तो आप मुझे देखना इस नंबर का और इस नंबर का डिफरेंस ये दो होता था कि नहीं होता था, यानी कि या तो ये दोनों जुड़ जुड़ के यहाँ पे आएगा, या तो बीस में दो जुड़ के यहाँ पे आएगा बाईस, तभी तो बीस और बाईस का डिफरेंस दो होगा, या फिर ये बीस में से दो माइनस होगा तब अट्ठारह आएगा, तभी दो आ सकता है इन दोनों का डिफरेंस। इन दोनों का डिफरेंस छह कब आ सकता है, जब ये चौंतीस हो जाए या तो छह ज्यादा हो जाए इससे, या फिर छह कम हो जाए बाईस हो जाए, ठीक है, तभी हो सकता है। एम आई राइट और नॉट? ठीक है, इसके अलावा तो कुछ हो नहीं सकता, तभी तो इन दोनों का डिफरेंस छह आएगा, इन दोनों का डिफरेंस दो आना चाहिए। लेकिन इन दोनों में से सिलेक्ट कैसे करना, दोनों साइड से कैलकुलेट नहीं करना है, आपको पता होना चाहिए कि इन दोनों के बीच का नंबर यहां पे आएगा कि नहीं आएगा, बताओ। इन दोनों के बीच का नंबर यहां पे आएगा, दूसरा आ ही नहीं सकता। क्या बाईस इन दोनों के, अठारह इन दोनों के बीच का नहीं है, चौंतीस भी नहीं है, बाईस ही इन दोनों के बीच का, तो यहां बाईस ही आएगा। तो अब इतना सब कुछ करने की जरूरत नहीं है।
आप सिंपल सा सोचो, क्या सोचना है सिंपल सा, सिंपल सा ये सोचना है कि ये बीस है, इसमें या तो दो जुड़ेगा या दो घटेगा। तो आपके दिमाग में आएगा बाईस या अठारह, आप देख लो इन दोनों के बीच का कौन सा है, बाईस, तो बाईस लिख दिया आपने, बात खत्म। या फिर आप इन दोनों से देखोगे तो दोनों से या तो जुड़ेगा चौंतीस या माइनस होगा बाईस, तो दोनों के बीच का कौन सा है बाईस, तो बाईस आ गया यहाँ पे। या फिर एक छोटी सी चीज याद कर लो, एड इन स्मॉलर वन, यानी कि छोटे वाले में ऐड कर दो बस, ऐड करने में ज्यादा दिक्कत नहीं होती, कोई फ्रैक्शन में भी होगा तो ऐड जल्दी से होगा। तो इसमें छोटा कौन सा है बीस, तो उसमें इधर वाला ऐड कर दिया बाईस, बस बात खत्म। ठीक है, और ध्यान रखना है बड़े वाले में से क्या होगा, माइनस होगा। तो ये कॉन्सेप्ट समझ गए। अब पीछे चलते हैं, ये एक बेसिक सा क्वेश्चन, आगे चलना है। हाँ, एक कक्षा के अंदर लड़के तथा लड़कियों का अनुपात तीन अनुपात एक है। लड़कों के औसत अंक ए प्लस टू है और लड़कियों के औसत अंक ए, मतलब पूरी क्लास के कक्षा के औसत अंक ए हैं, तो लड़कियों के औसत अंक ज्ञात करो। तो देखो आप एक इतना कॉमन सेंस लगा सकते हो कि सर Mixture and Alligation कैसे लगा, लड़कों के दे रखे और दोनों के मिला के दे रखे हैं, एक रेशियो दे रखा है, तो एक के गायब कर रखे, मतलब Mixture and Alligation का सेट पैटर्न बैठ रहा है। यानी कि बॉयज और गर्ल्स, बॉयज के औसत अंक कितने हैं ए प्लस टू, गर्ल्स के मुझे पता ही नहीं है, और दोनों के मिला के कितने हैं, मिक्स होने के बाद में यहाँ पे आएगा, ये है, ये है, और यहां से और यहां से जो रेशियो निकलेगा आपका, वो रेशियो मुझे एक्चुअल में कितना दिया हुआ है, तीन रेशियो एक दिया हुआ है कि नहीं दिया हुआ है, दोनों की संख्या का रेशियो, जो रेशियो दिया होगा वही निकाला होगा बॉयज और गर्ल्स का। लेकिन बताओ इन दोनों का डिफरेंस मैं निकाल पा रहा हूं नहीं निकाल पा रहा हूं, तो यहां पे क्या आ रहा है, ए प्लस टू और ए का डिफरेंस कितना आ रहा है, टू आ रहा है। तो मुझे रेशियो तीन रेशियो एक दे रहा है, लेकिन इस एक का रियल वैल्यू जो था बिना कटा हुआ वो टू था, इसका मतलब दो से मल्टीप्लाई, तो इस थ्री का रियल वैल्यू क्या रहेगा बताओ, बिना कटा हुआ कितना रहेगा, सिक्स रहेगा। ठीक है, अब ध्यान से समझ लेना, इसमें देखो छोटा या बड़ा पता कर पाओगे आप, क्या जुड़ना है क्या घटाना है नहीं पता कर पाएंगे। ठीक है, तो देखो इसकी और इसकी वैल्यू का डिफरेंस सिक्स होना चाहिए, तो यहां पे या तो ए प्लस सिक्स आ सकता है या ए माइनस सिक्स आ सकता है, बताओ इसके अलावा कुछ आ सकता है? नहीं आ सकता, तभी तो ए और इसका डिफरेंस सिक्स आएगा। ठीक है, अब ए प्लस सिक्स और ए माइनस सिक्स में से कौन सा होगा आंसर, ये ज्ञात करने के लिए आप देखो इस एक ए से एक नंबर बड़ा होना चाहिए और एक नंबर छोटा होना चाहिए। अगर ए प्लस सिक्स हो जाएगा तो दोनों ही बड़े हो जाएंगे, क्योंकि ए में कुछ ना कुछ जुड़ रहा है, तो ए प्लस सिक्स नहीं होगा, छोटा होगा ए माइनस सिक्स, तो ये आपका आंसर है। ठीक है, समझ गए। एक नंबर छोटा होना चाहिए, एक बड़ा, तो बड़ा तो ये है ही, तो ये वाला छोटा होना चाहिए, सिंपल सा लॉजिक। उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा। चलो आगे बढ़ते हैं फिर।
देखो भाई क्वेश्चन बोल रहा है man cover certain distance in 30 minute with the speed of 25 kilometre per hour and cover another distance in 20 minute with speed of 40 kilometre per hour, find average speed. Average speed क्या होती है? इतनी दूरी एक स्पीड पे चला, इतनी दूरी एक स्पीड पे चला, दोनों को मिक्स कर दिया, तभी तो एवरेज स्पीड निकलती है, तभी तो एवरेज स्पीड निकलती है। तो कुछ दूरी वो 25 किलोमीटर पर ओवर के हिसाब से चल रहा था, कुछ दूरी वो 40 किलोमीटर पर ओवर के हिसाब से चल रहा था। अब बीच में क्या आएगा हमें नहीं पता, वही तो हमें निकालना है एवरेज स्पीड, वही तो होता है एवरेज स्पीड। लेकिन मुझे नीचे का रेशियो पता है। क्या पता है मुझे? टाइम। अगर आपको सीधा रेशियो नहीं देगा तो कुछ और देगा। देखो ये दूरी 30 मिनट में तय कर रहा है और ये दूरी 20 मिनट में, यानी कि ये टाइम का हो सकता था कि टाइम का रेशियो आया हो, तो यानी कि ये दूरी एक दूरी 30 मिनट में तय कर रहा है और ये एक दूरी 20 मिनट में तय कर रहा है, तो रेशियो कितना बन रहा है यहाँ पे? तीन रेशियो दो। लेकिन क्या ये तीन रेशियो दो यहाँ पे रियल वैल्यू हो, ये जरूरी थोड़ी है? नहीं जरूरी है। लेकिन हम क्या करेंगे, इन दोनों का डिफरेंस कितना है? 15। क्या ये 15 इस रेशियो में बटा होगा कि नहीं बटा होगा? मैंने अभी थोड़ी देर पहले समझाया था आपको। ये 15 होता है वो इस रेशियो में बटा होता है, तो यहाँ पे टोटल है 5, लेकिन 5 नहीं होकर टोटल कितना है? 15 होना चाहिए था। 3 से मल्टीप्लाई, तो ये भी 3 से मल्टीप्लाई, यहाँ पे 9, ये 3 से मल्टीप्लाई, यहाँ पे 6। तो सिंपल सी बात है, आप कैसे निकालोगे? दोनों से निकालने की कोई जरूरत नहीं है, आपको पता है छोटे में जोड़ना है, ये बताया था मैंने, छोटा है 25, उसके सामने वाला जोड़ दो उसमें, तो 31 आंसर। उम्मीद करता हूं समझ में आ रही होंगी चीजें। ये थोड़ा सा टॉपिक ऐसे हार्ड माना जाता है, लेकिन अब हार्ड लग रहा है क्या मुझे बताओ? अगर स्ट्रक्चर को अच्छे से समझ लिया तो क्वेश्चन को करना मुश्किल है। हम लोग क्या करते हैं, स्ट्रक्चर के अंदर ही गड़बड़ कर देते हैं कुछ न कुछ, ये प्रॉब्लम है। ये लो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो क्या बोल रहा है क्वेश्चन। बोल रहा है shopkeeper sold 30% book at 50% profit and 70% book at 10% profit, find the overall profit. तो मिक्स क्या होगा? मिक्स प्रॉफिट होगा। कुछ बुक्स का प्रॉफिट दिया है, कुछ बुक्स का प्रॉफिट दिया है, ओवरऑल प्रॉफिट पूछा गया है, तो प्रॉफिट मिक्स होगा। तो 50% प्रॉफिट पे कुछ बुक्स बेच दी और 10% प्रॉफिट पे कुछ बुक्स बेच दी, ओवरऑल कितना प्रॉफिट हुआ नहीं पता मुझे। लेकिन देखो 50% बुक जो बिकी है वो 30% संख्या है उनकी, तो नंबर ऑफ बुक्स का ही तो रेशियो आता है, नंबर ऑफ बुक्स का। तो तीस सत्तर परसेंट बुक ये बेची होंगी यहाँ पे, तो रेशियो कितना बन गया? तीन रेशियो सात बन गया इसका।
इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है, 40। ये बताओ इन, इस तीन रेशो सात में बटेगा कि नहीं बटेगा, 40। तो ये 10 है तो 10 को 40 बनाने के लिए 4 से मल्टीप्लाई, तो इसको भी 4 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका 12 आ जाएगा, इसको 4 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका कितना आ जाएगा, 28 आ जाएगा। तो मैंने क्या बोला हुआ है, छोटे वाले में प्लस कर दो, तो छोटा क्या है 10, 10 में ये प्लस कर दिया 12, तो कितना आ गया, 22 आ गया। बड़े वाले में से माइनस करोगे तो भी 22 आएगा। उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा, अब तो इजी लगने लग गया होगा यार। A milk in milkman has two types of milk. In first container there is 80% milk, while in second container there is 60% milk. If 28 liter milk of first container and 32 liter milk of second container mixed, then find the percentage of milk in a new mixture. ठीक है, दो टाइप के कंटेनर है मिल्क किसी मिल्क मैन के पास में, दोनों में दूध पड़ा हुआ है लेकिन दोनों में मिक्स दूध है, पानी और उसका मिलाया हुआ दूध है। तो इसके अंदर जो पहला वाला है ना, इसमें तो 80% मिल्क है, 20% पानी होगा। और ये जो दूसरा वाला कंटेनर है इसमें 60% मिल्क है, ठीक है, इसके अंदर 60% मिल्क है, ठीक है भाई। तो ये दोबारा से पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को। दो टाइप के मिल्क हैं भाई, एक कंटेनर मान लो ये है, एक कंटेनर ये है, इसके अंदर तो भाई 80% मिल्क है और इसमें 60% मिल्क है, बाकी क्या है पानी वानी होगा कुछ मिलाया होगा जो। While in second container there is 60% milk. If 28 liter of milk of first container, first container का 28 liter and 32 liter milk of second container, 32 liter किस कौन से का, सेकेंड कंटेनर का, मिक्स्ड इन दोनों का, इसका इस वाले कंटेनर का 28 लीटर, इस वाले कंटेनर का 32 लीटर, और दोनों को क्या कर दिया, मिक्स कर दिया। उसके बाद में बोला है then find the percentage of milk in new mixture. Percentage of milk in new mixture, percentage of milk पूछा गया है कि भाई नया जो Mixture इस, इसमें से 28 लीटर ले लिया, इसमें से 32 लीटर ले लिया, अब इनको मिला दिया तो नए Mixture में, में मिल्क का प्रतिशत कितना है बताओ। मिल्क का प्रतिशत इसमें इतना था, इसमें इतना था, दोनों को मिला दिया, मिलाने के बाद वाली वैल्यू कहाँ आनी चाहिए, यहाँ आनी चाहिए कि नहीं आनी चाहिए, और उसके बाद में ऐसे ऐसे माइनस करके ये आना चाहिए। और देखो मिलाया क्या क्या गया, तो क्या इससे रेशियो आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा बताओ। ठीक है, चार और सात अट्ठाईस और आठ चौक बत्तीस, सात रेशियो आठ आ गया। अब मुझे बताना सारे लोग ध्यान से, इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है, बीस है। क्या ये बीस इस सात रेशियो आठ में बटेगा कि नहीं बटेगा? आप सारे लोग इधर ध्यान देंगे, बाद में बात करेंगे, यस और नो में बताओ, ठीक है। तो ये बीस जो है कल बताया था, ये वाली वैल्यू इस रेशियो में बटेगी, तो कैसे बटेगी? टोटल पंद्रह है ये, और पंद्रह को मुझे क्या बनाना है? बीस बनाना। अब भाई सीधा तो कोई मल्टीप्लाई मुझे दिख नहीं रहा, तो मैं क्या करूंगा, मैं कर दूंगा भाई बीस बटा पंद्रह से मल्टीप्लाई, तो कितना आ जाएगा, एक सेकंड, पंद्रह पंद्रह कट जाएगा, बीस आ जाएगा, तो ये काट पीट के कितना आ जाएगा, चार बटा तीन, यानी कि एक तरीके से चार बटा तीन से मल्टीप्लाई कर दिया। अब मुझे बताओ ये वैल्यू निकालना है तो ये छोटे वाले में प्लस होता है कि नहीं होता है? यहाँ पे जो आता है रियल वैल्यू छोटे वाले में प्लस होता है, तो छोटे वाले के सामने वाले ही निकाल लो, ये भी निकाल लेंगे, ये भी निकाल लेंगे, इतना फायदा ही नहीं है इसका कुछ। फिर छोटे वाले में जोड़ना है तो इधर वाली वैल्यू निकाल लो, इधर वाली वैल्यू निकालने के कुछ फायदा तो है नहीं, क्योंकि यहाँ वाली वैल्यू चाहिए मुझे। मैंने कल बताया था कि छोटी वाली वैल्यू के अंदर इसको जोड़ दो, इधर वाली वैल्यू को। अब देखो इसका काट पीट के जो रेशियो आया था वो तो सात रेशियो आठ आया था कल जैसे क्लास में सीखा था, और रियलिटी में ये वैल्यू पंद्रह की ये बीस थी, तो ये सात की कितनी हो जाएगी, चार बटा तीन से मल्टीप्लाई कर दो, तो कितना हो जाएगा, सात चौक अट्ठाईस बटा तीन। फ्रैक्शन में लिख दो भाई इसको, कितना तीन नम सत्ताईस, नौ सही एक बटा तीन। छोटी वैल्यू में इसको जोड़ दो नोट से एक बटा तीन को, तो कितना आ जाएगा, sixty nine one by three percentage हो जाएगा। ये आपका हो जाएगा आंसर। इधर वाले इस आठ को करोगे तो इस अस्सी में से उसको माइनस करना पड़ेगा। फ्रैक्शन के अंदर जोड़ना आसान होता है, इसलिए छोटे वाली वैल्यू से मैंने जोड़ दिया, ठीक है। हाँ जी, प्रोबेबिलिटी बिल्कुल पढ़ाएंगे। चलो ये वाला क्वेश्चन अब आप लोग करो। देखो क्वेश्चन ने ये बोला है कि the average weight of a class is forty every class of forty student is thirty K G, चालीस स्टूडेंट उनका एवरेज वेट थर्टी के जी है, and the average weight of a class of twenty student is fifteen K G, चालीस स्टूडेंट क्लास का तीस के जी, यहाँ पंद्रह के जी, और दोनों क्लास का मिला के पूछा गया है। Find the average weight of both the classes. जिनको मिलाना होता है उनको ऊपर लिखते हैं तीस और पंद्रह, और मिलने के बाद जो आएगा वो यहाँ पे आएगा, तो यहाँ की वैल्यू हमें नहीं पता। नीचे रेशियो क्या आएगा, जो बची हुई वैल्यू होती है। तो चालीस स्टूडेंट और बीस स्टूडेंट है तो उसी से रेशियो निकलेगा। ये चालीस स्टूडेंट और यहाँ बीस स्टूडेंट काट दो भाई, दो रेशियो एक। अब मुझे बताना कैसे करेंगे इसको, इन दोनों में डिफरेंस कितने का है, पंद्रह। ये पंद्रह डिफरेंस बताओ इस रेशियो में बटेगा कि नहीं बटेगा? बिल्कुल बटेगा सर। तो ये तीन रेशियो है, तीन ना हो गया कितना है, पंद्रह है, तो पाँच से मल्टीप्लाई, ठीक है, पाँच से मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब मुझे बताओ इन दोनों की वैल्यू निकाल सकता हूँ पाँच से मल्टीप्लाई, लेकिन मैंने बोला हुआ है छोटे में प्लस करना है तो बस उसी की निकालो, ज़्यादा वो करने की जरूरत नहीं है। तो पाँच से मल्टीप्लाई यहाँ दस आ गया, तो पंद्रह और दस यहाँ कितना आ जाएगा, पच्चीस। यही पच्चीस क्या है आपका आंसर।
ठीक है, छोटे में प्लस करना है तो छोटे के सामने इससे भी निकाल सकते हो आप। जैसे इसका निकालूंगा तो यहाँ आ गया पाँच, तो बड़े वाले में से माइनस करोगे तो भी पच्चीस आएगा। ठीक है जी, तो एकदम बेसिक सा कंसेप्ट बताया है, उसको अप्लाई करो और क्वेश्चन को निकालो मजे से करो भाई। दस अठारह सही दो बटा तीन, very good, option number B छप्पन बटा तीन। ठीक है, देखते हैं वो एक ही बात होगी ना। चलो भाविका का एक आंसर है, चलो देखते हैं भाई। One type of liquid contains fifty percent milk, अरे fifty percent milk and the other contains twenty percent of milk. एक टाइप का पंद्रह परसेंट, दूसरे टाइप का twenty percent of milk. A can filled with four parts of first liquid and eleven parts of second liquid. मतलब एक कैन है जिसको चार पार्ट पहले, ग्यारह पार्ट पहले के और चार पार्ट दूसरे वाले के मिला दिए गए, यानी कि चार रेशियो ग्यारह में, चार पार्ट पहले के और ग्यारह पार्ट दूसरे के, तो ऐसे ही होगा ना भाई। एक Mixture है उसमें चार पार्ट पहले Mixture के, तो पहले का चार रेशियो हो गया, दूसरे का ग्यारह रेशियो होगा। ये पार्ट से रेशियो निकालना समझ में आता है ना सभी को? यस और नो में जवाब दो फटाफट। ठीक है, तो पहले द्रव में दूध की मात्रा पंद्रह परसेंट है, दूसरे में बीस परसेंट है। पहले प्रकार के चार भाग और दूसरे प्रकार के, के ग्यारह भाग मिला दिए जाते हैं। नए मिश्रण में दूध की मात्रा यानी कि बीच में दूध की, ये भी दूध की मात्रा है, दूध की मात्रा है परसेंटेज में, तो बीच में निकल के आएगा। आप मुझे बताइएगा इन दोनों का जो डिफरेंस है फाइव, वो इस रेशियो में बटेगा कि नहीं बटेगा? और ये कितना है, फिफ्टीन है, और फिफ्टीन से मुझे क्या बनाना पड़ेगा, पाँच, तो पाँच यानी एक बटा तीन से मल्टीप्लाई। छोटा कौन सा वैल्यू है इसमें, फिफ्टीन है छोटा वैल्यू, तो फिफ्टीन के सामने वाली वैल्यू जुड़ेगी, तो इसका निकाल लो आप। तो इसका क्या करेंगे, एक बटा तीन करेंगे तो ये क्या आएगा, ग्यारह बटा तीन आएगा। ग्यारह बटा तीन का मतलब हो गया तीन तिया नौ, ठीक है, तीन तिया नौ और दो आ गया दो बटा तीन, तो तीन सही दो बटा तीन, यानी कि इन दोनों को जोड़ेंगे तो पंद्रह और तीन अट्ठारह, अट्ठारह सही दो बटा तीन percent, that is your answer. अगर इसको वैसे तो दे नहीं रखा मुझे फ्रैक्शन के अंदर, तो इसको नॉर्मल में चेंज कर लेते हैं। अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तिया चौवन और दो छप्पन, तो ये हो जाएगा छप्पन बटा तीन, ठीक है, तो आपका आंसर आ जाएगा fifty six divide by three. उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा, कुछ नहीं था, चार भाग और ग्यारह भाग से रेशियो निकल के आ गया, समझ गए। चलो आगे बढ़ते हैं फिर।
ये क्वेश्चन आपके काम का नहीं है बिल्कुल भी, इसको छोड़ते हैं। ये आ जाओ डबल Alligation. मुझे एक बात बताना, पीछे मैं एक क्वेश्चन में जा रहा हूँ, डबल Alligation क्या होता है अभी बताऊंगा मैं, दो बार Alligation लगेगा। यहाँ पे मैं बोला था पहले द्रव में दूध की मात्रा 15% और 20% थी दूध की मात्रा दूसरे में, लेकिन इसमें अगर पानी की मात्रा बोला जाता तो मान लो इसमें बचा हुआ 85% पानी ही होगा, मान लो बोला नहीं है क्वेश्चन तो 85% पानी होगा, इसमें 80% पानी होगा, होगा कि नहीं होगा? और तो बताओ मैं 80% पानी में और 85% पानी में Alligation लगा सकता हूँ, नहीं लगा सकता हूँ? जब इन दोनों में Alligation लगाऊंगा तो क्या आएगा मेरे पास में, दोनों के मिक्स में जो एंड के अंदर जो पानी बना होगा वो आ जाएगा, कि दोनों को मिलाने के बाद में Mixture में कितना परसेंट पानी है वो आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा बताओ? एम आई राइट और नॉट? तो इसके अंदर लेकिन आपसे पूछा क्या गया था, दूध पूछा गया था, तो दूध में लगा दिया आपने, पानी में नहीं लगाया। किसी में भी लगा सकते हैं, एक Mixture में जितने भी पार्ट्स होते हैं ना, लेकिन एक ही चीज होनी चाहिए। यहां पर भी वही चीज होनी चाहिए, यहां पर भी वही चीज होनी चाहिए, यहां पर भी वही चीज होनी चाहिए। यहां नहीं कि यहां तो आप पानी लिख रहे हो, यहां वाटर लिख रहे हो, यहां Mixture लिख रहे हो, ऐसे नहीं करना, एक चीज होनी चाहिए तीनों जगह पे। और डबल Alligation में क्या होता है देखना भाई। अच्छा मुझे बताओ, एक कोई भी दो मिश्रण होते हैं उनको मिला दिया मैंने, ठीक है, तो मिलाया तो एक ही अनुपात में जाएगा, ठीक है। जैसे मान लो तीन अनुपात चार में मिला दिया, अब मान लो ये पानी मिल्क और वाटर के मिक्स वो थे, मिल्क और वाटर के मिश्रण थे ये दोनों। अब मान लो मैं मिल्क में Alligation लगाऊं या वाटर में Alligation लगाऊं, जो Alligation में नीचे का रेशियो होता है वो तो सेम ही रहेगा, क्योंकि दोनों Mixture को इसी अनुपात में मिलाया गया है। यस और नो? प्राची, रश्मि, ओजस, पिंकी, मृदुल, शाश्वत, पूजा कुमारी, भाविका, ठीक है। चलो तो आप सबको एक चीज समझ में आ गई। अब देखो भाई डबल Alligation में क्या होता है, देखो ये बोला इन एन अलोए कॉपर, मतलब एक अलोए मतलब मिश्र धातु होती है, उसमें कॉपर जो है वो 80% है एंड टिन इज 20%। टिन जो है वो कितना है, 20% है। In another alloy 85% is copper, 85% copper है एंड 12% इज टिन। देखो टिन, कॉपर और टिन का Mixture चल रहा है यहाँ पे, कॉपर 80%, 20%, 85% एंड 12% टिन कैसे हो गया यार, बाकी क्या है इसमें? चलो बाकी कुछ और होगा, ठीक है ना।
बाकी इसमें कुछ और होगा, हमें क्या पता, तीन परसेंट कुछ और होगा इसके अंदर, छोड़ देना उसको, कोई उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। In what ratio they should be mixed so that fifteen percent tin must be in the alloy, यानी कि ये वाला अलॉय ये वाला अलॉय मिला दो, एक नया अलॉय बनेगा। ठीक है, एक मिश्र धातु दूसरी मिश्र धातु दोनों को मिला दिया, एक नई मिश्र धातु बनेगी जिसके अंदर पंद्रह परसेंट टीन होगा। Find the percentage of copper in a new alloy. New जो अलॉय बनाया दोनों को Mixture करने का, उसमें कॉपर कितना परसेंट है। अब देखो सबसे पहले मुझे Alligation लगाना है, तो जिस जिसको मिला रहा हूं, जो जो मिला रहा हूं और मिलाने के बाद उसका परसेंटेज टीन का दे रखा है, कॉपर का दे रखा है। देखो कॉपर का तो मुझे यहां दे रखा है और यहां दे रखा है, यहां दे रखा है, यहां दे रखा है, लेकिन मिलाने के बाद का नहीं दे रखा। लेकिन मुझे यहां देखो बीस परसेंट और बारह परसेंट और मिलाने के बाद पंद्रह परसेंट हो जाएगा, ये वैल्यू भी दे रखी है। यानी कि पहले में बीस परसेंट टिन था, दूसरे में बारह परसेंट टिन था और मिलाने के बाद पंद्रह हो गया। बताओ तीनों जगह टिन टिन लिख सकता हूँ। तो जहां पर डबल Alligation में होता है, जहां पर तीनों जगह की वैल्यू दे रखी हो, कितनी है, जिन जिन को मिला रहे हो उसकी वैल्यू और मिलाने के बाद में जो बन गया है उसकी वैल्यू, तीनों की वैल्यू अगर जिसकी दे रखी हो उसमें आप सबसे पहले Alligation लगा के ये रेशियो निकालेंगे। यहाँ आया पाँच और यहाँ पे आ गया आठ, ठीक है, तो आठ अनुपात पाँच आ गया। अब पूछा गया है आप लोगों से दूसरे में, अब दोबारा Alligation लगेगा। दोबारा Alligation किसमें लगेगा? अब लगेगा कॉपर में, क्योंकि कॉपर का एक का अस्सी परसेंट मुझे दिया हुआ है, ठीक है, दूसरे में मुझे पिचासी परसेंट दिया हुआ है। मिक्स का मुझे पूछा गया है, यहां पे क्या वैल्यू आएगी ये मुझसे पूछ लिया गया है कि भाई मिक्स का कॉपर कितना होगा, लेकिन रेशियो मुझे नहीं पता था। लेकिन बताओ यहां से रेशियो पता लग गया कि नहीं लग गया? धातु तो वही है, मिलाई तो इसी अनुपात में जाएगी, इसीलिए ये एक बार Alligation लगा, ये दूसरी बार Alligation लगा, इसीलिए मैंने इसको बोल दिया डबल Alligation. ठीक है, तो यहाँ पे रेशियो क्या हो गया, आठ रेशियो पाँच हो गया। बताओ ये वाली जो पांच वैल्यू होगी ये इस आठ रेशियो पांच में बटेंगे कि नहीं बटेंगे? बिल्कुल बटेंगे। यानी कि ये जो तेरह है, इस तेरह को क्या बनाना पड़ेगा, पांच बनाना पड़ेगा। तेरह को पांच बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करूं, पांच बटा तेरह से। छोटे वैल्यू में जुड़ जाता है तो इसका मतलब इसका वैल्यू निकाल लूं मैं, इसमें पांच बटा तेरह मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, पच्चीस बटा तेरह आ जाएगा। बताओ पचम पच्चीस और नीचे डिवाइड में तेरह आ जाएगा। ठीक है, अब इसको सोल्व करोगे तो देखो तेरह एकम तेरह, एक सही बारह बटा तेरह आ जाएगा ये। ठीक है, तो छोटे वाले में इसमें जोड़ दो इक्कीस और ये कितना आ जाएगा, इक्यासी सही बारह बटा तेरह। तो एक मिनट रुको यार, इसमें क्या गड़बड़ हो रही है एक बार बताना। थ्री रेशियो फाइव होगा, कहाँ है थ्री रेशियो? अरे यार मतलब मैं भी कुछ भी करता हूँ, टोटल 8 है ना। चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ऑप्शन मैच नहीं कर रहा था। वैसे हमने जो कैलकुलेशन की थी उसके हिसाब से तो सही था, वो वहाँ पे 8 गलती से लिखा गया। अच्छा ये देखो, ये टोटल रेशियो का वैल्यू कितना है, 8 है, ठीक है। ये जो टोटल रेशियो का वैल्यू 8 है, ये 8 नहीं होके बताओ 5 होगा कि नहीं होगा, क्योंकि इस 5 को 3 रेशियो 5 में बांटना पड़ेगा। तो कितने से मल्टीप्लाई करूं, 5/8 से। इसको भी 5/8 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 25/8 आ जाएगा। 25/8 का मतलब हो गया 3 सही 1/8, तो ये कितना हो जाएगा 83 सही 1/8। तो ये तिरासी पॉइंट वन टू, तीन रेशियो पाँच एक, तो ये आ जाएगा, यही आंसर आएगा फिर। 3 रेशियो पाँच में भी देखो दो ऑप्शन आ रहे हैं, तो इसको एग्जैक्ट निकालना पड़ेगा आपको। 83 में 1/8 में भाग दो भाई, 1/8 पॉइंटों में कितना होता है, आठ एकम आठ, वन ही आएगा, तो ये वाला आंसर आएगा पॉइंट वन वाला, ठीक है। ठीक है, 83.1 समथिंग आएगा, क्योंकि 8 का 10 में भाग दोगे तो आठ एकम आठ आएगा, पॉइंट वन आएगा, पॉइंट वन टू जो भी एग्जैक्टली आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। तो डबल Alligation समझ में आ गया ना, एक धातु में लगा दो, दूसरे में निकाल लो। अगला क्वेश्चन का आंसर आप निकाल के दिखा दो मुझे अब। अरे ये तो सेम ही क्वेश्चन है क्या? अच्छा ये तो सेम क्वेश्चन आ गया, रिपीट हो गया इसके अंदर स्लाइड में, तो इसको डिलीट कर देते हैं हम, और ये वाला क्वेश्चन आप कर दो, बताओ। ये लो जी, आंसर आ जाना चाहिए, इसको हम सोल्व नहीं करेंगे, आप ही लोग निकालोगे। इसमें बोला गया in an alloy copper is 90% and tin is 10%, in another alloy 93% is copper and 4% is tin. In what ratio they should be mixed, then 9% tin must be in the new alloy. तो टिन में लगा दो पहले, मिक्स Alligation लगा दो, टिन के बाद में कॉपर में लगा दो, आ जाएगा। चलो भाई क्या आ रहा है आंसर, ये आ रहा है option C is answer. Same as last question की तरह करना है इसको, दैट इज अगर किसी से नहीं हुआ है तो घर पे ट्राई करना। पिछला क्वेश्चन जैसे कि कोई फर्क नहीं है पिछले क्वेश्चन और इस क्वेश्चन में। चलो अब एक एग्जाम करेंगे अपन, है ना। ये क्वेश्चन मैं ही समझा देता हूँ आप लोगों को, ये माइनस मार्किंग वाला कैसे आता है।
In an examination there are 250 questions, ठीक है। For each right answer he gets 3 marks, ठीक है, सही आंसर करेगा तो 3 मार्क्स मिलेंगे। And for each wrong answer there is a deduction of 0.5 marks. तो हर जो मार्क्स होगा जो नेगेटिव होगा, गलत होगा, उसके लिए उसे 0.5 मार्क्स मिलेंगे। If student gets 477 marks find the number of wrong answers, ठीक है। तो मुझे बताओ टोटल पूर्णांक कितने का हो गया? 777 मार्क्स कितने में से मिले उसे? 750 में से मिले, एक तरीके से ये मान सकते हो आप लोग। तो मुझे एक बात बताना, मिक्स में क्या होता है भाई? जब भी ऐसे क्वेश्चन आए ना तो गलत क्वेश्चन और सही क्वेश्चन के मार्क्स को मिला के ही तो टोटल क्वेश्चन बन रहे हैं। बताओ, गलत क्वेश्चन और सही क्वेश्चन के मार्क्स को मिला के ही तो टोटल टोटल मार्क्स बन रहे हैं, ठीक है। तो सही मार्क्स के लिए आप लोगों को 3 नंबर मिल रहे हैं सही क्वेश्चन के लिए, और 0.5 मिल रहा है आपको किसके लिए? गलत मार्क्स के लिए, माइनस के अंदर। तो इसको माइनस में लिखना है इस बार, ऐसा नहीं कि नंबर कट रहा है तो माइनस करना है, ये 3 नंबर प्लस होगा ये माइनस होगा। बताओ दोनों को मिला के यहाँ पे कितना मार्क्स आएगा? अब ध्यान से समझिएगा, दोनों को मिला के कितना मार्क्स आएगा बताओ। ये एक क्वेश्चन का सही होने पे मार्क्स है कि नहीं है, और ये एक क्वेश्चन का गलत होने पे मार्क्स है कि नहीं है, कि एक क्वेश्चन में इतने नंबर मिलेंगे। तो एक क्वेश्चन का सही गलत मिला के पर क्वेश्चन उसे कितना मार्क्स मिला? सब सारे मार्क्स मिला के मिले 477। तो पर क्वेश्चन कितना मिला? मिला के 250 से डिवाइड कर दो, कितना आएगा भाई पॉइंट में आंसर बताओ मुझे। देखो ऐसे आप कर सकते हो, लेकिन बताओ कैलकुलेशन में दिक्कत हो रही है ना थोड़ी सी? अरे हो रही है ना कैलकुलेशन में दिक्कत। 1908 पता नहीं क्या क्या बोल रहे हैं। ऐसे क्वेश्चन में ऐसे कैलकुलेशन में दिक्कत होती है। Alligation इन्हीं में लगाना चाहिए था, इसको आप ऐसे मत लगाओ फिर, ठीक है। ऐसे लगाओगे तो दिक्कत होगी, इसलिए मैंने आपसे कैलकुलेट कराया। लगेगा क्वेश्चन में यही कि 3 में 0.5 में इनमें Alligation लगा दें, लेकिन इनमें नहीं लगाना है। आप बताओ अगर वो सारे क्वेश्चन सही कराता तो उसके 750 मार्क्स मिलते, तो सही क्वेश्चन के तो उसे 750 मार्क्स मिलते। सारे क्वेश्चन अगर गलत कराता तो उसे कितना मिलता? माइनस वन ट्वेंटी फाइव मिलता। और दोनों को मिला के एक्चुअल में उसे कितना मिला है? 477। तो इसमें Alligation लगा सकते हो आप। अब करो देखो 750 तो 250 और 23 तो 273 आएगा क्या? और इन दोनों का डिफरेंस क्या होगा बताओ? ये दोनों जुड़ेंगे या माइनस हो जाएंगे? जुड़ेंगे ना, इसमें 502 602, ठीक है, ये रेशियो किस किस को समझ में आ गया? कितने से कट रहा है देखो भाई, सात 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 आठ छप्पन, सात छः बयालीस, सात तीन इक्कीस, सात निम तिरसठ। और कट रहा है किसी से आगे बताओ? नहीं कट रहा? कट रहा है तो भी ठीक है, नहीं कट रहा है तो भी ठीक है, हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम यहीं से निकाल देंगे इसको। इसने बोला है कि ढाई सौ टोटल प्रश्न हैं, तो बोलोगे तो उसके द्वारा गलत उत्तर दिए गए प्रश्नों की संख्या बताओ। गलत वाले ये है ना, तो टोटल मिला के प्रश्न कितने हैं, इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा ये चालीस, एक सौ छब्बीस, एक सौ पच्चीस आएगा, ये एक सौ पच्चीस आएगा। लेकिन टोटल क्वेश्चन एक सौ पच्चीस नहीं होगे, कितने हैं ढाई सौ हैं, तो कितने से मल्टीप्लाई, दो से मल्टीप्लाई। तो गलत जो क्वेश्चन हुए हैं उसको भी दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सेवेंटी एट आंसर आ जाएगा। ठीक है, फाइनल आंसर सेवेंटी एट ही आएगा। ठीक है जी, यही तरीका भाई, ऐसे क्वेश्चन को आप ऐसे ही ये मेथड तैयार कर लो अपना कि भाई सारे क्वेश्चन सही करेंगे तो सही करने पे ये मार्क्स मिलेंगे, सारे क्वेश्चन गलत करने पे ये मार्क्स मिलेंगे। ठीक है ना, ढाई सौ क्वेश्चन टोटल है और हमें मिले कितने हैं चार सौ सतहत्तर। अरे अरे ये क्या हो गया भाई, हाँ हमें मिले कितने हैं फोर हंड्रेड सेवेंटी सेवन मिले हैं। ठीक है, तो उसमें Alligation लगा दो मिक्स करने के बाद में, और ये ऐसे क्वेश्चन हो गया। इसमें कोई डाउट हो तो पूछो। अब आ जाता है ट्रिपल Alligation में। इसका क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा, लेकिन फिर भी बता देता हूं मैं। इसमें कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं बनेगा, लेकिन सिंपल सा आपको कभी ट्रिपल Alligation लगवा सकता है कि ट्रिपल Alligation आपको पता होना चाहिए क्या होता है। ठीक है, अब यहाँ देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है। क्वेश्चन बोल रहा है shopkeeper mixes three varieties of wheat and the cost price of all types are fifteen, nineteen and twenty nine पर केजी। तो पंद्रह रुपए की, उन्नीस रुपए की और उनतीस रुपए की, ये तीन प्राइस है। अब बताओ तीन अलग अलग प्राइस को उसने क्या कर दिया, मिक्स कर दिया। मिक्स बनाने के बाद में छब्बीस रुपए पर केजी पड़ गई। ठीक है, by selling the mixture twenty six रुपए पर के shopkeeper gets no profit no loss. बताओ जहां पे नो प्रॉफिट नो लॉस होता है वहां पे सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस बराबर होती है कि नहीं होती है बताओ? जितने में लाया उतने बेच दिया, तभी तो नो प्रॉफिट नो लॉस होगा।
ठीक है, तो तभी तो नो प्रॉफिट नो लॉस होगा। इसलिए ये छब्बीस रुपए इसके लिए कॉस्ट प्राइस है, यही सेलिंग प्राइस है, तो छब्बीस रुपए है। यानी कि तीनों को मिलाने के बाद में जो कॉस्ट प्राइस इसकी पड़ी शॉपकीपर को मिक्स की तीनों टाइप की व्हीट की, तो वो गेहूं की वो पड़ गई आप लोगों की छब्बीस रुपए। तो आप बताओ कहाँ लिखूं इसको, यहाँ लिखूं, यहाँ लिखूं, बीच में लिखूं, कैसे लगाऊं इसमें Alligation? एनी आइडिया? नहीं। जिन ये वाला जो वैल्यू है ट्वेंटी सिक्स, ये उन्नीस और उनतीस के बीच में है, पंद्रह और उन्नीस के बीच में, जिसके बीच में वहीं लिखो, उन्नीस और उनतीस के बीच में, तो ये लिख दिया भाई छब्बीस। ठीक है, अब देखो ज्यादा कुछ तो हो नहीं रहा, इधर से तो पता नहीं कहाँ Alligation लगाएंगे दोनों के अंदर, लेकिन इधर से सिंगल Alligation लग रहा है कि नहीं लग रहा है बताओ? तो ये तीन आ रहा है कि नहीं आ रहा है डिफरेंस करने पे? तो जो ये तीन आता है जिस किस किस दिशा में आया, ये इस दिशा में आया, तो इस साइड में सेम वैल्यू ही लिखनी है आपको हमेशा, ये सेट हो के आती है क्वेश्चन के अंदर, हमेशा ये वैल्यू बराबर ही रहेगी, ध्यान रखना है बस ये आपको। ये कैलकुलेशन से मैंने बोला था Alligation है कैलकुलेशन, तो ट्रिपल Alligation में भी इस तरीके से कैलकुलेशन देखनी है। आपने दोनों के बीच की संख्या को वहां पे लिख दिया, इस साइड से तो Alligation लग रहा है ना, ये देखो ये लग गया, तो इससे थ्री वैल्यू आई, जिस दिशा में जा रहे हो ना आप उसी दिशा में अगली जगह पे थ्री सेम वैल्यू लिख दो। इधर क्या लिखना है, इधर सर इन दोनों को बराबर मतलब प्लस करके ले, उन्नीस और छब्बीस में डिफरेंस क्या है, सात का डिफरेंस है, पंद्रह और छब्बीस में कितने का डिफरेंस है भाई, ग्यारह का डिफरेंस है, तो दोनों प्लस होंगे, ये आएगा। तो ये कितना बन जाएगा टोटल, अठारह सौ बन अठारह बन जाएगा, तीन से काट देना, एक अनुपात एक अनुपात छः, तो इसमें तो काटा तो है ही नहीं, तो सीधा ही आंसर दे दिया वही तीन अनुपात तीन अनुपात अट्ठारह, तो यही आंसर हो गया सी। ठीक है, अब इसी का नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं एक बार, ये आप लोग करके बता दो मुझे। चलो इसके इससे पहले ना एक मैं क्वेश्चन मेरी तरफ से देता हूं ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए। तीन वैल्यू ले लेते हैं हम लोग। हम्म, एक क्वेश्चन सेट किया हुआ है मैंने, तेरह अठारह पच्चीस पंद्रह। देखो तेरह रुपए की चीज़ थी, अठारह रुपए की चीज़ थी, पच्चीस रुपए की चीज़ थी, तीनों को मिक्स कर दिया और इसको बना दिया पंद्रह रुपए का। अब इसमें Alligation लगाया, बताओ किस अनुपात में इसको मिलाया। इस क्वेश्चन में फिर रिपीट करेंगे, वहां पे तीन अलग अलग चीज़ों को वैसे मिलाया था, यहाँ पे मैंने खुद ने बोर्ड पे लिख दिया, नया क्वेश्चन बना दिया कि तेरह रुपए किलो चीनी, अठारह रुपए किलो चीनी और पंद्रह पच्चीस रुपए किलो चीनी को मिला के नया जो भाव बन गया वो पंद्रह रुपए किलो पर के जी चीनी बन गया। तो बताओ ट्रिपल Alligation कैसे लगेगा, जो रिपीट के लिए बोल रहे हैं इस क्वेश्चन में रिपीट हो जाएगा।
तेरह दो दो, वेरी गुड, कुछ नहीं करना था। तेरह अट्ठारह पच्चीस, पंद्रह किस किस के बीच में आ रहा है, तेरह और अठारह के बीच में आ रहा है, तो ये लगा दिया, ठीक है। अब देखो इस दिशा में तो एक बार ये Alligation हो रहा है ना, तेरह और पंद्रह में से माइनस कर दो, जिस दिशा में हो रहा है उसी दिशा में एक बार रिपीट कर दो। बचा किधर, इधर बचा, तो तीन और दस दोनों को जोड़ना पड़ेगा, इन दोनों का डिफरेंस तीन, इन दोनों का दस, तो तेरह, तेरह अनुपात दो अनुपात दो आंसर। अब ये आ जाओ, ये भाई उल्टा रिवर्स हो गया ना, मतलब जो हम लोगों ने नॉर्मल Alligation में ऊपर वाली वैल्यूज निकालते थे उसी तरीके से करो। अरुण जी बताओ क्या दिक्कत है, ये ट्रिपल Alligation नहीं आया समझ में? अरे ये कैलकुलेशन है भाई, दो बार समझा दिया मैंने कि भाई देखो तेरह रुपए का कोई आइटम था, अठारह रुपए का कोई आइटम था, पच्चीस रुपए का कोई आइटम था, तीनों को मिक्स कर दिया तो नई रेट बनी पंद्रह। तो ये पंद्रह या तो इन दोनों के बीच में आ सकता है या इन दोनों के बीच में आ सकता है। किसके बीच में आएगा? उन दोनों के बीच की वैल्यू होनी चाहिए। पंद्रह किसके बीच की वैल्यू है? तेरह और अठारह के बीच की वैल्यू, अठारह और पच्चीस के बीच की वैल्यू है, तेरह और अठारह के बीच की वैल्यू है, तो वहां लिख दिया। अब बताओ इधर से तो दो Alligation लग रहे हैं ना, इस वैल्यू में भी इस वैल्यू में भी, लेकिन इधर से देखो सिंगल Alligation लग रहा है, इधर से सिंगल Alligation लगा के यहाँ पे दो वैल्यू है, जिस दिशा में लगा रहे हो उसी दिशा में आगे की साइड में सेम वैल्यू रिपीट कर दो, और इधर से दोनों को प्लस करना है बस, और क्या है बोला मैंने, ठीक है। पंद्रह में से तेरह क्यों नहीं माइनस किया? वही तो किया है, पंद्रह में से तेरह माइनस करके दो लिखा है विकास जी, ठीक है। और कुछ समस्या? आकाश बोल रहे थे अट्ठारह से क्यों नहीं माइनस किया? देखो आप बोल रहे हो कि इधर से सिंगल क्यों नहीं लगा, पंद्रह के इस साइड एक ही वैल्यू है, इस साइड दो वैल्यू है, तो इस साइड से तो दो वैल्यू में प्लस माइनस होगा, इस साइड से एक वैल्यू में ही होगा, इसलिए इसी सिंगल में माइनस कर रहे हैं। तो यहाँ पे आया दो, उसको सेम रिपीट कर देना है जो सिंगल वाला होता है, और इधर दोनों को प्लस करके लिखना है, तो इधर कितना था दस और तीन तेरह आ गया। अब पीछे वाले क्वेश्चन में देखना, पीछे वाले क्वेश्चन में क्या था, यहाँ छब्बीस रखा था, इस छब्बीस के इधर वाली साइड के अंदर एक ही सिंगल नंबर था, तब इसका ये वाला सिंगल Alligation निकला कि उनतीस माइनस छब्बीस तीन, और इसके इसी दिशा में तीन रिपीट कर दिया, और इधर वालों में जो दो होते दोनों को प्लस करके लिख दिया। अब तो समझ में आ गया होगा ये आपके आगे पीछे किया तब दिक्कत है, ठीक है। और ये वाला करो अब क्वेश्चन, देखो सेम वही कॉन्सेप्ट है जो हमने अभी तक देखा था। देखो मुझे बताओ, जिन जिन के बीच में ये वैल्यू लिखते हैं उसमें से इधर वाली वैल्यू छोटी होती है, इधर वाली वैल्यू बड़ी होती है कि नहीं होती है? एक वैल्यू छोटी एक वैल्यू बड़ी, इन दोनों के बीच का ही नंबर होता है, तभी तो हम बीच में लिखते हैं इसको। आगे वाले क्वेश्चन में थोड़ा सा उल्टा करवा लिया इसने। इसने बोला कि दो प्रकार की चाय जिनका मूल्य एक सौ एक सौ छब्बीस रुपये, एक सौ पैंतीस रुपये किलोग्राम है, इनको एक तीसरी प्रकार की चाय के साथ मिक्स किया जाता है। अब तीसरी प्रकार की चाय का मुझे रेट नहीं पता। एक तो हो गया आपका एक सौ छब्बीस रुपये वाली, एक हो गई एक सौ पैंतीस रुपये वाली। अब एक तीसरी चाय के साथ इसको मिक्स कर दिया, ठीक है ना, मिलाया गया। यदि अंतिम मिश्रण का एक अनुपात एक अनुपात दो के रूप में मिलाया गया, यदि अंतिम मिश्रण का मूल्य एक सौ तिरपन रुपये प्रति किलोग्राम हो तो तीसरी प्रकार की चाय का मूल्य ज्ञात करो। देखो भाई, अब मुझे एक बात बताना, इधर देखो रेशियो बराबर आ रहा है, एक रेशियो एक रेशियो दो, जिस साइड रेशियो बराबर आ रहा है, यहाँ पे रेशियो बराबर, यहाँ पे रेशियो बराबर, इसका मतलब इधर से सिंगल Alligation आ रहा होगा मेरा, बताओ। इसका मतलब इधर से सिंगल Alligation आ रहा है कि नहीं आ रहा है, आप खुद बताओ ये चीज। तभी तो यहाँ पे इस साइड से आएगा, तभी यहाँ वन लिखा और यहाँ वन लिखा, सेम रेशियो तभी आया, ठीक है। आपने अगर स्ट्रक्चर को अच्छे से समझाए तो इसका मतलब यहाँ पे इन दोनों के बीच में वो वैल्यू आएगी और यहाँ से ऐसे Alligation लगेगा, उसी चीज को रिपीट कर दिया मैंने इधर, और यहाँ से इन दोनों में Alligation लगेगा, ठीक है। और जो Mixture वो था कितने का था, एक सौ तिरपन का था। दूसरी बात, अगर आप बराबर रेशियो नहीं देखे तो आप मुझे बताओ एक सौ तिरपन रुपए क्या एक सौ छब्बीस और एक सौ पैंतीस के बीच में आ रहा है? नहीं आ रहा है, तो एक सौ पैंतीस और किसी बड़े नंबर के बीच में ही आएगा, ठीक है, इसलिए भी यहाँ पे आएगा। अब इधर से देखो Alligation लगा नहीं सकता, इधर से तो लगाओ, कितना डिफरेंस होता है भाई, छब्बीस यहाँ तो सत्ताईस, एक तो सत्ताईस प्लस अट्ठारह कितना बन रहा है भाई, ये पैंतालीस बन रहा है क्या, पैंतालीस। काट पीट के रेशियो तो दो था, लेकिन एक्चुअल में कितना था, पैंतालीस था। इधर से Alligation लगाया, उसी वैल्यू के साथ कंपेयर करते थे जैसे नॉर्मल Alligation में करते तो कितने से मल्टीप्लाई करूं, साढ़े बाईस से भाई, साढ़े बाईस से करूँ पैंतालीस आ जाएगा। तो ये वाली वैल्यू भी यहाँ पे क्या आएगी, एक्चुअल वैल्यू साढ़े बाईस आएगी बिना कटी हुई। अब मुझे बताओ ये वाली वैल्यू एक सौ तिरपन से बड़ी आनी चाहिए या छोटी आनी चाहिए? बड़ी आनी चाहिए तब तो जोड़ देंगे, छोटी आनी चाहिए तो माइनस कर देनी, माइनस कर देंगे। देखो एक वैल्यू छोटी एक सौ तिरपन से आई रही है तो एक वैल्यू बड़ी आनी चाहिए ये वाली, इसके लिए क्या होगा, प्लस होगा, तो एक सौ पिचहत्तर पॉइंट पाँच आंसर। उम्मीद करता हूँ रिवर्स ट्रिपल Alligation समझ में आया होगा। वैसे आपके एग्जाम में ये पूछा नहीं जाएगा, क्लरिकल में तो बिल्कुल भी नहीं पूछा जाएगा, ठीक है।